नमस्कार, आज हम बनाएंगे करौंदा और मिर्ची का अचार, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बनाने में भी बहुत आसान है, झटपट बन जाता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ डेढ़ सौ ग्राम करौंदे लिए हैं, जिसे कि साफ धो लिया है और सुखा लिया है। और यहाँ मैंने सौ ग्राम मिर्ची लिए, तो आप मिर्ची की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ करौंदे को अगर कैप हो तो उसे निकाल लें और इस तरह से दो भागों में काट लेना है। और मिर्ची को भी इस तरह से बीच में से काट कर और छोटे टुकड़े कर लेना है। आप मिर्ची के टुकड़े अपने हिसाब से छोटे बड़े कर सकते हैं। तो इसी तरह से मैंने करौंदे और मिर्ची को काट लिया है। अब एक बोल लेके इसमें कटे हुए करौंदे और मिर्ची को डाल देते हैं और ये बीज जो प्लेट में लगे इसे निकाल देंगे। अब एक चम्मच नमक डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें नमक लगाने से इसमें जो नमी रहती है वो निकल जाती है और अचार हमारा लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है। और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। अब इसे ढक कर और ओवरनाइट के लिए छोड़ देते हैं। तो रात भर रखने के बाद आप देख सकते हैं इसका पानी अलग हो गया है। तो, तो एक छलनी के ऊपर इसे डालकर दस मिनट रख देते हैं। और इसके बाद एक थाली पर कपड़ा रखकर और इस पर हम इसे फैलाकर और इसे दो घंटे धूप में सुखा लेना है। अब यदि आपके यहाँ धूप नहीं है तो आप पंखे में भी इसे सुखा सकती है। तो ये दो घंटे के बाद आप देख सकते हैं इसकी सारी नमी ख़त्म हो गई है। बहुत ज़्यादा भी नहीं सुखाना इसे। अब ये अचार बनाने के लिए तैयार है। तो अचार के लिए हमें जो मसाले चाहिए मुख्य वो है दो चम्मच सौंफ, दो बड़े चम्मच राई, जीरा और मेथी दाना। तो इसे हमें हल्का सा भून लेना है जिससे कि इसकी नमी निकल जाए। अब इसी में मैं राई डालूंगी और मेथी दाना डालकर उसे भी हल्का सा भून लेते हैं। जीरा भी डालकर ये सारे मसाले मैंने हल्के से भून लिए हैं। अब इसे ठंडा करने के लिए रखते हैं और ठंडा होने के बाद इसका हम पाउडर बनाएंगे। तो अब इन सभी मसालों को मैंने दरदरा पीस लिया है। अब एक कढ़ाई में तेल डालेंगे और इसे गर्म करने के लिए रखेंगे। अब तड़के के लिए हमें जो सामग्री चाहिए वो है कलौंजी, राई, अजवाइन, थोड़ा सा हींग, हल्दी, मेथी दाना और यहाँ मैंने कश्मीरी मिर्च का पाउडर लिया है। तो अब एक कढ़ाई में मैंने तेल लिया है। तो तेल को अच्छे से गर्म करना है हमें। अब तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें डालेंगे राई, मेथी दाना और गैस को बंद कर देंगे।
अब इसके बाद एक एक करके सारे मसाले डालने हैं। हींग, अजवाइन, कलौंजी डालकर और इसे थोड़ा सा हिला लेंगे। अब इसमें करौंदा और मिर्च डालकर और थोड़ा सा चला लेते हैं। और ये साइड में जो गरम तेल है इसमें हल्दी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हमने जो मसाले भून कर रखे थे उसे डालना है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब इसमें डालेंगे नमक। तो मैं यहाँ एक चम्मच के लगभग नमक डाल रही हूँ, आप स्वादानुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। पहले भी हमने इसमें थोड़ा सा नमक डाला था। अब डालेंगे मिर्च। तो मैं यहाँ कश्मीरी मिर्च डाल रही हूँ। यदि आपके पास कश्मीरी मिर्च पाउडर नहीं है तो आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसे लंबे समय तक रखने के लिए इसमें डालूंगी तीन बड़े चम्मच विनेगर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यदि आप विनेगर ना डालना चाहें तो आप इसमें तेल भी डाल सकती हैं। तो तेल यदि डालना है तो इसे ऊपर तक तेल से भर दीजिए, तो ये साल भर तक आपका अचार ख़राब नहीं होगा। आप इस अचार को ज़रूर बना कर देखिए। धन्यवाद।